जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, सोमवार का दिन भगवान शंकर का बहुत ही प्रिय माना गया है और नवरात्रि में पड़ने वाला सोमवार बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। अन्य दिनों के मुकाबले अगर इस दिन कोई भी उपाय किया जाए तो उसका कई गुना फल आपको प्राप्त होता है। बहुत ही शीघ्र आपके किए गए कार्य में सफलता मिलती है, यानी अगर आप छोटा सा भी उपाय कर लेते हैं तो निश्चित ही आपको उसमें सफलता मिलेगी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सोमवार के दिन किए जाने वाले अद्भुत उपाय आपको बताने जा रहे हैं, जिनको करने से आपकी सभी प्रकार की मनोकामना पूरी होंगी। चाहे संतान की इच्छा रखते हैं, धन की इच्छा रखते हैं, विवाह की इच्छा रखते हैं, रोग मुक्ति के, यानी आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही हैं उसके लिए आप इन उपायों को जरूर करें, जो भी आपकी इच्छा है। दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, नवरात्रि के बहुत ही पावन दिन चल रहे हैं और इस में सोमवार का दिन होना बहुत ही शुभ संयोग है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको कई सारे उपाय बता रहे हैं, जो भी आपकी इच्छा है उसके लिए आप इन उपायों को अवश्य करें। दोस्तों, सोमवार के दिन अगर आप इन उपायों को कर लेते हैं तो कई गुना फल आपको प्राप्त होता है। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, अगर आपका दुर्भाग्य आपका साथ नहीं छोड़ता, यानी जो भी आप कार्य करते हैं वहां पर आपको भाग्य का सहयोग नहीं मिलता, तो इस दिन सोमवार के दिन आपको देखिए शिवलिंग पर जल तो अवश्य चढ़ाएं और साथ ही आपको शिवलिंग पर दही से अभिषेक अवश्य करना चाहिए। दही से अभिषेक करके आपको ऊपर से एक लोटा जल ओम नमः शिवाय कहते हुए शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके जीवन में चल रहे दुर्भाग्य दूर होता है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दूसरा उपाय है दोस्तों, सोमवार के दिन अगर शिवलिंग पर कच्चे दूध से, अगर गाय का दूध हो तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो आपको सोमवार के दिन गाय के कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। ओम नमः शिवाय कहते हुए पतली सी धार करके आपको दूध से शिवलिंग का अभिषेक करना है। ऐसा करने से निश्चित ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होती है। तीसरा उपाय है दोस्तों, देखिए अगर आपकी कुंडली में किसी तरह का भी दोष बना हुआ है या शनि की साढ़े साती ढैया चल रही है या किसी प्रकार का भी अगर दोष होता है तो आप जीवन में कितना भी मतलब प्रयास कर लेते हैं, मेहनत कर लेते हैं, लेकिन आपको सफलता नहीं मिलती। हर कार्य में आपको बाधा का सामना करना पड़ता है। तो दोष मुक्ति के लिए आपको देखिए एक लोटा जल लेना है, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डालें और आपको एक मुट्ठी काले तिल उस लोटे में डाल देने हैं और शिवलिंग पर आपको पतली सी धार करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए शिवलिंग पर वो जल चढ़ा देना चाहिए। ऐसा करने से आपकी कुंडली के जितने भी दोष हैं वो दूर हो जाते हैं। अगला उपाय है दोस्तों, रोग मुक्ति के लिए अगर आपके घर परिवार में कोई लंबे समय से बीमार चल रहा है, अगर वो व्यक्ति खुद इस उपाय को करता है तो देखना बहुत ही शीघ्र उसकी मतलब बीमारी में आपको फायदा दिखेगा।
आप उसके टेस्ट करवाते हैं तो आपको देखिए उसमें फ़र्क अवश्य ही दिखेगा। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको देखिए एक लोटा जल लेना है और थोड़ी सी काली मिर्च लेनी है। काली मिर्च को अच्छे से पीस कर उसका पाउडर बना लें और उस जल में आपको डाल देना है। और जो व्यक्ति बीमार है, अगर वो स्वयं जाग सकता है तो शिवलिंग पर आपको पतली सी धार करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए या या सोमेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए वो शिवलिंग पर जल चढ़ा दें। देखना आपको बहुत ही शीघ्र अपनी बीमारी में फ़ायदा दिखेगा। अगर वो व्यक्ति खुद नहीं कर सकता तो परिवार का कोई दूसरा सदस्य उसके नाम लेकर उसके गोत्र का उच्चारण करके उसके नाम से इस जल को अगर शिवलिंग पर चढ़ा दे, तब भी उस व्यक्ति को उसकी बीमारी में बहुत जल्दी फ़ायदा मिलता है। पांचवा उपाय बहुत ही शेष है दोस्तों, मनोकामना पूर्ति का बहुत ही सरल उपाय है। अगर आपकी कोई ऐसी इच्छा है जो बहुत लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है तो आप इस उपाय को जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको सिर्फ एक लोटा जल लेना है और शमी के पत्र लेने हैं। आपको एक डंडी मतलब या जितने भी आपको पत्ते मिल जाते हैं शमी के पत्र लेने हैं। आपको शिव मंदिर में जाना है और एक लोटा जल ओम नमः शिवाय कहते हुए शिवलिंग पर पतली सी धार करके वो जल चढ़ा दें और आपको अपने सीधे हाथ में वो शमी के पत्र रखने हैं और शमी के पत्रों को आपको देखिए छोड़ना नहीं है। जो शिवलिंग का कटी भाग होता है यानी माता पार्वती का जो हस्त कवल होता है, आपको उस पर स्पर्श करना है, यानी माता पार्वती से आपको अर्जी लगानी है, उनसे प्रार्थना करनी है, जो भी आपकी मतलब इच्छा है उसको बोल दें। आपको देखिए शमी पत्र मतलब आ, माता पार्वती के जो हस्त कमल है उस पर रखना नहीं है, उसमें स्पर्श करके अपने हाथ में ही रखकर स्पर्श करना है, यानी छोड़ना नहीं है, हाथ से पकड़ के रखें और माता पार्वती से प्रार्थना करें। और उसके बाद इन शमी पत्रों को आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है और शिवलिंग पर भी आपको चढ़ाते समय अपनी मनोकामना बोलनी है। दोस्तों, इस उपाय को करें, देखना आपके जीवन की जो भी इच्छा है वो बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, यहाँ पर हम देखिए माता पार्वती के पार्वती जी से मतलब अर्जी लगा रहे हैं और उसके बाद भगवान शंकर से प्रार्थना कर रहे हैं। और माता पार्वती से हम अगर प्रार्थना करते हैं तो वो भगवान शंकर से मतलब हमारी अर्जी लगाती हैं, हमारी मनोकामना बोलती हैं, तो हमारी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूरी होती है। तो दोस्तों, आप सोमवार के दिन इस उपाय को जरूर करें, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।